सो हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के एक और Tech news वाले वीडियो में। और दोस्तों, आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे Tech news के रिलेटेड अपडेट्स आपको मिलता रहेगी सबसे पहले हमारे चैनल पर। और साथ ही में आप अगर मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो इन सोशल मीडिया अकाउंट्स पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो बिना देर करते हुए आज के Tech news की वीडियो स्टार्ट करते हैं। शुरुआत करते हैं पोको से, और Poco M two pro smartphone की सेल तीस जुलाई को फिर से स्टार्ट होने जा रही है फ्लिपकार्ट पर। तो अगर आपने Poco M two pro smartphone purchase नहीं किया है और परचेस करना चाहते हो तो तीस जुलाई को इसकी सेल स्टार्ट होने वाली है फ्लिपकार्ट पर, आप जाके परचेस कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं इन्फिनिक्स की तरफ पर। इन्फिनिक्स स्मार्ट फोर प्लस स्मार्टफोन जो कि इंडिया में इक्कीस जुलाई को लॉन्च होने वाला है, और इन्फिनिक्स स्मार्ट फोर प्लस से रिलेटेड कुछ स्पेसिफिकेशन जो है वो कंपनी ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। और Infinix smart four plus smartphone का जो फ्रंट का डिजाइन है उसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिलेगा, साथ ही में रियर में आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा, ऐसा डिजाइन होने वाला है। और साथ ही में आपको एक एलईडी फ्लैश और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया जाएगा। और उसी के साथ Infinix smart four plus smartphone में आपको छह हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी। और इसी के साथ कंपनी ने एक और नया टीजर वीडियो रोल आउट किया है अपने अपकमिंग स्नोकर नाम का जो ऑडियो प्रोडक्ट सीरीज लॉन्च करने वाली है कंपनी इंडिया में, उसके रिलेटेड, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। और इससे ये पता चल रहा है कि इन्फिनिक्स अपना स्नोकर नाम का जो ऑडियो प्रोडक्ट सीरीज है उसको इक्कीस जुलाई को Infinix smart four plus smartphone के साथ ही लॉन्च करने वाली है। बाकी ये ऑडियो प्रोडक्ट सीरीज के अंदर में कंपनी कौन सा जो ऑडियो प्रोडक्ट है वो लॉन्च करेगी, इसके रिलेटेड अभी कुछ कंफर्मेशन तो नहीं है, ये पता कुछ नहीं चला है, बट मुझे नहीं लगता है कि इन्फिनिक्स अपना टी डब्ल्यू एस ईयरफोन को लॉन्च कर सकती है। बाकी आपको क्या लगता है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और Infinix smart four plus smartphone का डिजाइन आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं आईक्यू की तरफ पर। आईक्यू का 120 वाट फ्लैश चार्ज जो कि आईक्यू ने कुछ दिन पहले लॉन्च किया था और वो अब वर्डमार्क ट्रेडमार्क पे लिस्ट हो चुका है, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। दैट मीन्स आईक्यू का ये 120 वाट का जो फ्लैश चार्ज है वो इंडिया में भी आने का चांस है और इंडिया में भी आपको आईक्यू का 120 वाट का फ्लैश चार्ज देखने को मिल सकता है बहुत ही जल्द। आगे बढ़ते हैं लेनोवो की तरफ पर। लेनोवो लीजन गेमिंग स्मार्टफोन के रिलेटेड कंपनी ने कुछ स्पेसिफिकेशन शेयर किए हैं अपना एक नया पोस्टर शेयर करते हुए, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। और लेनोवो लीजन गेमिंग स्मार्टफोन में स्नैपड्रैगन 865 प्लस प्रोसेसर आने वाला था, मतलब स्नैपड्रैगन 865 प्लस प्रोसेसर पे रन करने वाला था, बट कोई कंफर्म नहीं था कि स्नैपड्रैगन 865 प्लस प्रोसेसर ही होगा। बट कंपनी ने फाइनली कंफर्म कर दिया है कि लेनोवो लीजन गेमिंग स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन 865 प्लस प्रोसेसर होने वाला है, L P D D R five RAM का सपोर्ट मिलेगा, U F S three point one storage का सपोर्ट मिलेगा, वाईफाई वर्जन सिक्स मिलेगा और उसी के साथ फाइव जी होने वाला है। तो ऑफकोर्स दोस्तों स्नैपड्रैगन 865 प्लस प्रोसेसर दिया गया है तो फाइव जी तो होने वाला है। बाकी कंपनी इसे बाईस जुलाई को लॉन्च करेगी, तभी पता चलेगा क्या प्राइसिंग होती है। और बाईस जुलाई को लेनोवो लीजन गेमिंग स्मार्टफोन का प्रो वाला जो वेरिएंट है वो भी लॉन्च होने वाला है। आगे बढ़ते नोकिया की तरफ पर। सुबह मैंने आपको न्यूज़ दिया था कि Nokia T A one two seven four name से एक डिवाइस लिस्ट किया गया है एफ सी सी सर्टिफिकेशन वेबसाइट पे, और उसके रिलेटेड कुछ स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बताया था। और अब नोकिया का एक और नया smartphone T A one two five eight model name से टी एन आर पर लिस्ट किया गया है, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। और Nokia T A one two five eight model जो है वो एक फोर जी स्मार्टफोन है और फाइव पॉइंट नाइन नाइन इंच का आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगा और तीन हज़ार अस्सी एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी। और दोस्तों देखा जाए तो कुछ दिन से नोकिया के बहुत सारे जो स्मार्टफोन है वो टी एन आर पर एफ सी सर्टिफिकेशन पर लिस्ट हो रहे हैं। तो जिसका मतलब ये है कि नोकिया अपना तीन या चार स्मार्टफोन बहुत ही जल्दी लॉन्च करने वाली है। और उसी के साथ ये जो तीन और चार स्मार्टफोन है ये किस नाम से आने वाला है इसके रिलेटेड अभी तो कोई पता नहीं चला है, बट ये तीन चार जो स्मार्टफोन है वो फोर जी स्मार्टफोन होने वाला है, फाइव जी स्मार्टफोन नहीं होंगे। बाकी देखते हैं कंपनी अपना और क्या क्या स्मार्टफोन नया नया जो स्मार्टफोन है वो लॉन्च करती है। और इस स्मार्टफोन का जो मॉडल नेम है वो तो मैंने आपको बता दिया, बट इसका जो मोनिकर है, इसका जो ओरिजिनल क्या नेम से कंपनी से लॉन्च करेगी वो अभी तक पता नहीं चला है, बट जैसे ही पता चलता है मैं आपको बता दूंगा। आगे बढ़ते हैं फेसबुक की तरफ और फेसबुक ने अब अपने फेसबुक मैसेंजर ऐप में स्क्रीन शेयरिंग फीचर को ऐड कर दिया है, जो कि पहले से ही जूम ऐप में अवेलेबल था। और जिनको नहीं पता है स्क्रीन शेयरिंग फीचर क्या होता है उनको हम बता दूं कि आप अपना जो स्क्रीन है उसको शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड के साथ और साथ ही में रिलेटिव के साथ भी। और आपके जो रिलेटिव है या फिर फ्रेंड है वो आपको देख सकते हैं कि आप अपना जो फ़ोन है उसमें क्या क्या एक्टिविटी कर रहे हो। और इसी के साथ ये नया Facebook Messenger screen sharing feature जो है वो फेसबुक ने मैसेंजर ऐप और मैसेंजर के जो वेब वर्जन है उन दोनों के लिए रोल आउट कर दिया है। तो, तो आप अपने मैसेंजर ऐप में ये नया स्क्रीन शेयरिंग फीचर जो है उसको चेक कर सकते हो और साथ ही में आप हमें कमेंट करके बता सकते हो कि आपके मैसेंजर ऐप में ये नया स्क्रीन शेयरिंग फीचर जो है वो आया है कि नहीं। आगे बढ़ते ट्विटर की तरफ और दोस्तों ट्विटर कुछ दिनों से बहुत सारे जो नए नए अपडेट है उसको रोल आउट कर रहा है। जैसे कि ट्विटर ने सबसे पहले अपना जो स्टोरी टैब वाला फीचर है ट्वीट फ्लीट उसको रोल आउट किया था और उसके बाद ट्विटर ने वॉइस ट्वीट वाला जो फीचर है उसको रोल आउट किया था। वॉइस ट्वीट वाला फीचर इंडियन यूजर के लिए नहीं रोल आउट किया गया था, बाहर की जो यूके अमेरिका ऐसे जो बाहर की जो कंट्री है वहाँ पर रोल आउट किया गया था, इंडियन यूजर के लिए नहीं रोल आउट किया गया था। बट अब ट्विटर ने एक नया अपडेट रोल आउट कर दिया है और ट्विटर ने अपना जो डीएम फीचर है उसको पूरा चेंज कर दिया है, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पर शो कर रहा हूँ। तो अब आपको डीएम वाला जो फीचर है वो आपको ऐसा देखने को मिलेगा। और ये नया अपडेट स्पेशली वेब यूजर के लिए रोल आउट किया गया है, मतलब एंड्रॉइड यूजर और आईओएस यूजर जो है उनके लिए ये डीएम फीचर को रोल आउट नहीं किया गया है। वेब यूजर जो है उनके लिए ये नया डीएम फीचर को जो है उसको रोल आउट किया गया है और इसकी मदद से यूज़र कोई भी ट्वीट का जो रिप्लाई है वो बड़े इजीली तरीके से दे सकते हैं और साथ ही में कोई भी मैसेज कर सकते हैं बहुत ही इजीली तरीके से। पहले जो उनको मैसेज या फिर रिप्लाई देने में बहुत ही दिक्कत आती थी, बहुत ही प्रॉब्लम होता था, बट अब उनको प्रॉब्लम नहीं आने वाली कोई भी ट्वीट का रिप्लाई देने में और मैसेज करने में। तो अगर आप ट्विटर वेब वर्जन पर यूज़ करते हो तो ये नया डीएम फीचर आप चेक कर सकते हो और आप हमें कमेंट करके बता सकते हो कि आपके ट्विटर के वेब वर्जन में ये नया डीएम फीचर जो है वो आया है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं सैमसंग की तरफ और Samsung Days sale स्टार्ट हो चुका है फ्लिपकार्ट पर, जो कि आज से लेकर 22 जुलाई तक चलने वाला है और आपको सैमसंग के बहुत सारे स्मार्टफोन में कुछ कुछ डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। प्लस आपको सैमसंग केयर प्लस पैकेज भी मिलने वाला है और उसी के साथ आपको नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन भी मिलने वाला है। तो आप कोई भी स्मार्टफोन अगर परचेस करना चाहते हो तो आप Samsung Days sale में परचेस कर सकते हो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर आप इजीली तरीके से Samsung Days sale में जो भी सैमसंग के स्मार्टफोन आपको परचेस करना है, सैमसंग ए थर्टी वन हो गया, सैमसंग ए फिफ्टी वन हो गया, ए सेवेंटी वन हो गया, जो भी स्मार्टफोन आपको परचेस करना है आप परचेस कर सकते हो। अगर आपको मन है तो आप एक बार चेकआउट करके देख सकते हो। और इसी के साथ सैमसंग ने अपना सैमसंग गैलेक्सी बड का जो प्रोमो वीडियो है उसको आउट कर दिया है, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। तो ऐसा आपको ओरिजिनली सैमसंग गैलेक्सी बड का डिजाइन देखने को मिलेगा और ये तीन कलर वेरिएंट में सैमसंग गैलेक्सी बड आने वाला है। और इसी के साथ इस वीडियो में पता चल जा रहा है कि सैमसंग गैलेक्सी बड में आपको ए एन सी का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो अगर आपको ए एन सी के बारे में नहीं पता है तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा। और इसी के साथ सैमसंग ने इस बार एप्पल एयरपोर्ट का जो डिज़ाइन है उसको कॉपी नहीं किया है और सैमसंग कोई भी बार एप्पल का जो डिज़ाइन है उसको कॉपी नहीं करती है। बाकी अदर जो कंपनियां जैसे कि हो गया वीवो हो गया, ओप्पो हो गया, शाओमी हो गया, उसके बाद और बाकी जितने भी कंपनियां हैं वो एप्पल के एयरपोर्ट या फिर कोई भी प्रोडक्ट का कॉपी करती है, बट सैमसंग ऐसा कभी नहीं करता है। सैमसंग अपना कुछ यूनिकनेस लेकर आता है अपने कोई भी प्रोडक्ट में। और इसी तरह सैमसंग का जो अनपैक्ड इवेंट होने वाला है 5 अगस्त को, उसमें सैमसंग अपना ये गैलेक्सी बड और सैमसंग Note 20 सीरीज़ का जो स्मार्टफोन है उसको लॉन्च करेगी। और हो सकता है सैमसंग अपना Z Fold 2 स्मार्टफोन को भी लॉन्च कर सकती है। बाकी देखते हैं, बट 5 अगस्त को सैमसंग गैलेक्सी बड और Samsung Note 20 series smartphone launch होगा, ये कंफर्म है। आगे बढ़ते हैं रेडमी की तरफ पर Redmi note 9 स्मार्टफोन जो कि इंडिया में 20 जुलाई को लॉन्च होने वाला है। और Redmi note 9 स्मार्टफोन को जब ग्लोबली लॉन्च किया गया था तो three G B, sixty four G B, four G B, one twenty eight G B variant में लॉन्च किया गया था। But according to Gizmo China, Redmi Note 9 smartphone जो कि 20 जुलाई को लॉन्च होगा तो कंपनी उसे फोर जी बी और सिक्स जी बी वेरिएंट में लॉन्च करने वाली है। थ्री जी बी वेरिएंट में वो नहीं आने वाला है। फोर जी बी और सिक्स जी बी वेरिएंट में Redmi Note 9 smartphone India में लॉन्च होने वाला है। और इसी के साथ Redmi Note 9 smartphone तीन कलर वेरिएंट में आने वाला है, एक ग्रीन कलर, दूसरा पोलर व्हाइट और तीसरा मूनलाइट ग्रे कलर, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। और उसी के साथ Redmi Note 9 स्मार्टफोन की जो स्पेसिफिकेशन है वो भी मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ, तो अगर आपको पढ़ना है तो आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो। बाकी Redmi Note 9 smartphone India में फोर जी बी और सिक्स जी बी वेरिएंट में आने वाला है। बाकी 20 जुलाई को लॉन्च होगा तो आप खुद देख लेना। तो दोस्तों अब तो पूरा श्योर हो चुका हूं मैं कि Redmi 9C smartphone India में पोको ब्रांड के अंदर में ही लॉन्च होने वाला है। और Redmi 9C स्मार्टफोन जिसका मॉडल नंबर है M two double zero six C three M I, जो कि Indian B I certification website पर लिस्ट किया जा चुका है पोको ब्रांड के अंदर में, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। और साथ ही में T U V Rheinland certification website पर भी लिस्ट किया जा चुका है। और जिनको नहीं पता है, मतलब जिनको समझ में नहीं आता है कि बी आई सर्टिफिकेशन होता क्या है, उनको मैं बता दूँ कि कोई भी प्रोडक्ट हो इंडिया में लॉन्च होने से पहले उसको Indian B I certification website पर सर्टिफाई किया जाता है, तब वो प्रोडक्ट इंडिया में लॉन्च होता है। तो वहीं Indian B I certification website पे Redmi 9C smartphone Poco brand के अंदर में लिस्ट किया गया है। तो अगर नेक्स्ट पोको स्मार्टफोन जो लॉन्च किया जाएगा वो Redmi 9C स्मार्टफोन को ही रीब्रांड करके कंपनी लॉन्च करेगी। तो अब इंडियन बी आई सर्टिफिकेशन पे लिस्ट किया जा चुका है, तो अब तो आप कंफर्म समझो कि Redmi 9C smartphone India में पोको ब्रांड के अंदर में ही लॉन्च होने वाला है। और साथ ही में टी यू वी राइनलैंड सर्टिफिकेशन पर भी लिस्ट हो चुका है। तो बाकी देखते हैं कंपनी पोको का अपकमिंग जो स्मार्टफोन है वो किस नाम से लॉन्च करती है। बट पोको का अपकमिंग जो भी स्मार्टफोन आने वाला होगा वो Redmi 9C स्मार्टफोन को ही कंपनी रीब्रांड करके लॉन्च कर सकती है, क्योंकि Redmi 9C smartphone Poco brand के अंदर में आ चुका है। तो इसलिए अपकमिंग जो भी पोको का स्मार्टफोन आएगा वो Redmi 9C को ही कंपनी रीब्रांड करके लॉन्च करेगी। अब बात करते हैं आज की आखिरी खबर की। और OnePlus Nord स्मार्टफोन का जो इंडियन वेरिएंट है वो A C two zero zero one model name से गीकबेंच पर लिस्ट किया गया है, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ। And according to Geekbench OnePlus Nord smartphone का जो इंडियन वेरिएंट है उसमें आपको स्नैपड्रैगन seven sixty five G processor देखने को मिलेगा, जो कि कंफर्म हो चुका है। और साथ ही में आपको बारह जी बी का रैम देखने को मिलेगा, वो भी कंफर्म हो चुका है। और उसी के साथ Android ten best Oxygen O S पर ये रन करने वाला है, ये भी कंफर्म हो चुका है। और इसी के साथ मैंने कुछ दिन पहले ही, कुछ दिन आई थिंक मुझे लगता है कि एक दो सप्ताह पहले ही मैंने आपको न्यूज़ दिया था कि A C two zero zero three और B E two zero two eight, ये दो मॉडल नेम से वन प्लस के दो डिवाइस लिस्ट किए गए थे गीकबेंच पर। तो ये मैं कंफर्म कर दूं कि A C two zero zero three वाला जो मॉडल है वो वन प्लस का ग्लोबल वेरिएंट है जो कंपनी अदर कंट्री में लॉन्च करने वाली है। और B E two zero two eight वाला जो मॉडल है जो कि गीकबेंच पर लिस्ट किया गया था उसका अभी तक कुछ पता नहीं चला है, बट मुझे लगता है कि वो वन प्लस का वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन का जो लाइटर वर्जन हो सकता है या फिर वन प्लस नॉर्ड टी हो सकता है। वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन दो कलर वेरिएंट में आने वाला है जो कि कंपनी ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर लिस्ट करके कंफर्म कर दिया है। और पहला जो कलर होगा वो ग्रे ऑनिक्स होगा और दूसरा जो कलर होगा वो ब्लू मार्बल होगा। और इसी के साथ वन प्लस ने अपने वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन के Instagram अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट किया है, तो वो वीडियो मैं आपको दिखा नहीं सकता हूँ, बट उसके जो शॉर्ट्स हैं वो मैं आपको दिखा सकता हूँ। तो इससे ये पता चल जा रहा है कि वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन में आपको गूगल ऐप्स का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जैसे कि गूगल डायलर हो गया, गूगल मैसेज हो गया, गूगल डीओ हो गया, इन सारे जो ऐप्स हैं उनका सपोर्ट देखने को मिलेगा। और वन प्लस के स्मार्टफोन में आपको वन प्लस की तरफ से जो ऐप्स मिलते थे वो अब नहीं मिलने वाले हैं, प्री इंस्टॉल वन प्लस के ऐप नहीं मिलेंगे, उसके जगह पे गूगल के ऐप्स मिलेंगे। और ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि वन प्लस के कोई भी स्मार्टफोन में आपको मिल, मतलब वन प्लस के जितने भी स्मार्टफोन थे उन सभी में आपको वन प्लस की तरफ से ऐप्स मिलते थे, बट ये OnePlus Nord smartphone OnePlus का पहला स्मार्टफोन होगा जिसमें गूगल ऐप्स का सपोर्ट मिलने वाला है। और उसी के साथ वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन इक्कीस जुलाई को लॉन्च होने वाला है, तो ज़्यादा दिन तो बचा नहीं है वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन के लॉन्च को, क्योंकि आज हो गया अठारह, तो उन्नीस बीस इक्कीस मतलब दो दिन के बाद ही OnePlus Nord smartphone launch होने वाला है। तो देखते हैं वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन की प्राइस क्या होने वाली है। मैं तो सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ वन प्लस नॉर्ड स्मार्टफोन की प्राइस के रिलेटेड कि क्या प्राइस लाने वाली है, क्योंकि कंपनी कह रही थी कि अफोर्डेबल प्राइस रेंज में लॉन्च करेगी। तो देखते हैं क्या प्राइस के साथ कंपनी अपना ये स्मार्टफोन लॉन्च करने वाली है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, साथ ही में कमेंट करना और साथ ही में चैनल पर मुझे पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि ऐसे ही Tech news और Technology से रिलेटेड वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलता रहेगी जब हम वीडियो अपलोड करेंगे। और उसी के साथ दोस्तों जितना हो सके जितना हो सके अपने दोस्त लोगों के साथ हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि उन लोगों को भी वन प्लस नॉर्ड या फिर वन प्लस नॉर्ड के रिलेटेड जो भी स्पेसिफिकेशन है उनके बारे में पता चले और डेली की जो Tech news की वीडियोज़ है उनको मिलती रहे। और साथ ही में उनसे भी कहना कि चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि उनको भी Tech news की अपडेट्स मिलता रहे। तो मिलते हैं आपको कल सुबह वाली Tech news में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, स्टे होम रहिए, स्टे सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए।